मृदंग और मंचीरों के नाच से मंत्र मुग्ध वातावरण पवित्र चंद्रभागा नदी में स्नान करते श्रद्धालूओं की भीड ये दिव्यस्थल है दक्षिन काशी के नाम से जाना जाने वाला पंधरपूर महराष्टर के सोलापूर जिले में स्थित पंधरपूर का वर्नन पद्म पुराण में मिलता है मान्यता है कि पंधरपूर में ही भगवान विश्णू ने पांडूरंग रूप में भक्त पुंडली को दर्शन दिये थे और उनके आग्रह पर एक इट पर 28 योगों तक खड़े रहे पंधरपूर में हर साल चार बड़े मेले लगते हैं इन मेलों में देश भर से लाखों की संख्या में श्रद्धालू जुटते हैं जिन्हें मराठी में वारकरी कहा जाता है आशाढ मास में होने वाली वारकरियों की यात्रा पाल की यात्रा के नाम से प्रसिद्ध है इस पाल की यात्रा में महराष्ट सहित देश दुन्या से भगवान मिठोबा के भक्त गाते जूमते पताका लिए पैदल पंधरपूर आते हैं सद्यों से अवरिल जारी पाल की यात्रा की सांस्कृतिक परंपरा को और अधिक दिव्य और अधिक भव्य बनाने और तीर्थ यात्रियों की आध्यात्मिक अनुभूती और सुविधाओं को बढ़ावा देने के लिए माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रत्तु में भारत सरकार ने संथ श्री ज्यानेश्वर महराज पाल की मार्ग और संथ श्री तुकारा महराज पाल की मार्ग को नैशनल हाइवे का दर्जा दिया है National Highway के रूप में अपग्रेड होने के बाद ये दोनों मार्ग अब 4 लेन हाइवे और साथ ही दोनों तरफ पाल की मार्ग के लिए समर्पित 1-1 लेन वाले होंगे इससे वारकरियों के लिए पाल की यात्रा सुविधा जनक होगी साथ ही आसपास के क्षेत्रों के सामाजिक, आर्थिक तथा व्यापारिक प्रगती को भी नई गती मिलेगी श्री संत ग्यानेश्वर महराज पाल की मार्ग की लंबाई 221 किलोमीटर होगी जिसे करीब 6700 करोड रुपे की लागत से विक्सित किया जाएगा ये राजमार्ग पूने के पास दिविगहाट से मोहोल तक विस्त्रित होगा इस पाल की मार्ग में यात्रियों की सुविधा वसुरक्षा के लिए सासवड, नीडा, लोडंध, हल्तन, नातेपुते, मालशीरस और पंधरपुर में बायपास भी बनाए जाएगे श्रद्धालों की सहूलियत के लिए मार्ग में 12 स्थानों पर पाल की विश्राम स्थल भी विक्सित होंगे श्री संथ दुकारा महराजपाल की मार्ग पूने के पास देहु से शुरू होती है देहु से पाटस तक का मार्ग पहले से ही चार लेन में मौजूद है अतह श्री संथ दुकारा महराजपाल की मार्ग को पाटस से तोंडले तक 130 किलोमीटर लंबाई में 400 करोड रुप्यों की लागत से विक्सित किया जाएगा इस पालकी मार्ग में 12 मती, बावडा, अकलोज, श्रीपूर, बोरगाउं में बायपास भी बनाए जाएंगे श्रद्धालूओं की सहुलियत के लिए मार्ग में 11 स्थानों पर पालकी विश्राम स्थल भी विक्सित होंगे इन दोनों पालकी मार्गों का भूमी पूजन माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आज कर रहे हैं इन परियोजनाव से पूने से पंधरपुर तक की यात्रा अधिक सुखद, सुरक्षित और सुविधा जनक होगी रास्तों में जगा जगा लगने वाले जाम से लोगों को मुक्ती मिलेगी समय और इन्धन की बचत होगी जिससे प्रदूशन की रोगधाम में भी मदद मिलेगी आधुनेक राजमार्गों के कारण स्थानिय उपज, उद्यम, कारोबार के लिए नए अफसर बनेंगे निवेश और रोजगार को प्रोजसाहन मिलेगा और आसपास के क्षेतरों का सामाजिक आर्थिक विकास भी तीवरगती से होगा आज का दिन पंधरपुर और महराष्टर के लिए एतिहासिक है क्योंकि आज पंधरपुर को जोडने वाली बारा सो करोड रुप्यों की लागत और दो सो तीज किलो मीटर लंबाई की पांच अन्य सडक परियोजनाव को भी प्रदान मंत्री जी राष्टर को समर्पित कर रहे हैं पहली परियोजना है मसवड पिलव पंधरपुर इस मार्ग से संथ श्री गोंदवले जी महराज की पाल की जाती है सातारा जिले को पंधरपुर से जोडने वाली ये एक महत्वपूर्ण सडक है दूसरी परियोजना है कुर्डूवाडी पंधरपुर इस मार्ग से संथ श्री सावता माली जी महराज की पाल की यात्रा जाती है ये मार्ग मराटवाडा तथा पश्चिम महराष्ट के भक्तों तथा यात्रियों के लिए अत्यंत सुविधा जनक है तीसरी परियोजना है पंधरपुर सांगोला ये मार्ग महराष्ट्र तथा करनाटक को जोडने वाला एक महत्वपून मार्ग है सांगली तथा कोलापुर जिले से आने वाली पालकियां इस मार्ग से पंधरपुर आती है चौथी पर्योजना है टेम्भुर्णी पंधरपुर। ये मार्ग संथ श्री एकनाज norm जी महराज पालकी यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। पांचवी परियोजना है पंधरपुर मंगलवेडा उम्दी, श्री संथ गजानन महराज की पालकी भी मंगलवेडा से पंधरपुर तक गुजरती है। ये सभी पांच परियोजना है, पुने, सोलापुर और सातारा जिलों के तीर्थालूओं सहित, किसानों, कारोबारियों, उत्यम्यों और युवाओं के लिए विशेश लाब प्रद होंगी और उनके लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगी। सदियों से चली आ रही पाल की यात्रा को और भी सुविधा जनक एवं सुरक्षित बनाने का जो महान संकल माननिय प्रदान मंत्री जीने लिया है, वह संथ श्री ज्यानेश्वर महराज तथा संथ श्री तुकारा महराज और श्री विठोबा भगवान के आशिरवात से अत कर दो कर दो